Hello and welcome back my dear students of Bihar. आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से Okay English Academy पर। आपका एग्जाम नज़दीक है और इसी को ध्यान में रखते हुए बहुत सारे स्टूडेंट्स की डिमांड पर मैं आज आपके लिए लेकर आया हूं Subjective की वीडियो। बहुत ज़्यादा ही डिमांडिंग वीडियो थी ये कि सर ऑब्जेक्टिव की बहुत सारी क्लासेस हो गई यूट्यूब पर और अब मुझे Subjective की वीडियो चाहिए। अब हम लोगों को चूंकि एग्ज़ाम बहुत नज़दीक है, आपकी डिमांड फुलफिल कर दिया मैंने। आज मैं 30 क्वेश्चंस लेकर आया हूं आपके लिए Subjective का, और इसको मैंने इस तरह से बांटा है कि आपका 10 क्वेश्चन, अ, प्रोज का है, 10 पोइट्री का है और 10 स्टोरी ऑफ English का है। तो कुल मिलाकर यहाँ पर 30 क्वेश्चंस हैं जो आज की इस क्लास में डील किए गए हैं। मैं सवाल पढ़ूंगा, साथ ही आपको उसका जो आंसर है वर्ड बाय वर्ड आपको मैं हिंदी में बताऊंगा, साथ ही रेफरेंस भी कि कौन सा क्वेश्चन किस चैप्टर का है। ये आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग एग्जाम से पहले इन सभी क्वेश्चंस को एक बार प्रैक्टिस जरूर करेंगे। और अगर अभी तक आपने Exam Manthan को ज्वाइन नहीं किया है तो अभी के अभी जाकर प्ले स्टोर से Okay English Academy के ऐप को डाउनलोड करके ज्वाइन कर लें। एक ऐसा कोर्स जिसमें आपको ये ट्रिक बताया गया है कि 90 मिनट में आप कैसे English को कंप्लीट कर सकते हैं। सिर्फ 90 मिनट का कोर्स है, 90 मिनट में English भी, 90 मिनट में हिंदी भी और 90 मिनट में उर्दू की भी प्रिपरेशन आपकी हो जाएगी। मिस नहीं करेंगे आप, अभी के अभी जाकर उस कोर्स को आप ज्वाइन करेंगे और इस चीज से बेफिक्र हो जाएंगे कि हमें एग्जाम से पहले पढ़ना क्या है। खैर, अ, उसमें आपको गेस क्वेश्चंस भी दिए गए हैं, गेस क्वेश्चंस भी हैं, यानी ट्रिक भी है, स्ट्रैटेजी भी है और गेस क्वेश्चन भी है। और ये भी तरीका बताया गया है कि अगर कोई गेस क्वेश्चन ना आए तो हम कैसे टैकल करेंगे, हम इससे कैसे लिखेंगे, शॉर्ट आंसर कैसे लिखेंगे, लॉन्ग आंसर कैसे लिखेंगे, हम पैसेज का आंसर कैसे करेंगे, हम 8 नंबर का एक्सप्लेनेशन वाला क्वेश्चन कैसे डील करेंगे। Let's go ahead. पहले क्वेश्चन की तरफ आते हैं हम। ये देखें, प्रोज सेक्शन यहां से आपका स्टार्ट होता है और प्रोज सेक्शन का पहला क्वेश्चन जो आपकी स्क्रीन के सामने है वो ये है, what do you mean by true home rule, यानी ट्रू होम रूल का क्या मतलब है। रेफरेंस की अगर बात करें तो ये आपके first chapter Indian civilization and culture से है। सवाल है ट्रू होम रूल से क्या तात्पर्य है, क्या आप समझते हैं इससे? True home rule is a principle of Mahatma Gandhi. ये जो प्रिंसिपल है ना, ये सिद्धांत है, और वो जो स्कूल का प्रिंसिपल होता है या कॉलेज का, वो पी ए एल होता है। मूलधन को भी वही कहते हैं principle. True home rule is a principle of Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi का ये एक सिद्धांत है ट्रू होम रूल, मतलब, अ, स्वा, मतलब, अ, क्या बोलते हैं उसको, अ, अपने घर की बात अपने घर में रहे। यही जो ग्राम पंचायत का कॉन्सेप्ट है ना, ये महात्मा गांधी ने दिया था। That every case should be dealt at home within our own premises, कि हर एक केस, हर एक मुकदमे को अपने ही घर में डील कर लेना चाहिए, अपने ही प्रीमाइसिस के अंदर, not outside our home in others presence, ना कि अपने घर से बाहर दूसरों की मौजूदगी में। It is among one of the famous principle, famous social principle. ये जो सामाजिक सिद्धांत हैं उनमें से एक बहुत ही मशहूर सिद्धांत है। वेयर ही स्टेटेड, जहां उन्होंने बताया है that if you have any problem, कि अगर आपके पास कोई दिक्कत है, जस्ट सिट टुगेदर, एक साथ बैठो मिलकर, and solve among your own people, और अपने लोगों के बीच बैठकर उस मसले को हल कर लो। अवॉइड पुलिस एंड कोर्ट, कोई मसला हो तो पुलिस को और कोर्ट को अवॉइड करो, वहां जाने की जरूरत नहीं है, मुकदमे करने की, पुलिस को बुलाने की जरूरत नहीं है। आगे बढ़ते हैं। What oath did Doctor Zakir Hussain take? ये आपके second chapter Bharat is my home से है। ओथ कहते हैं हम शपथ को। डॉक्टर जाकिर हुसैन कौन सा शपथ, कौन सी शपथ लेते हैं? प्लेज भी उसी को बोलते हैं हम, शपथ को ही। ही प्लेजेस यानी वो शपथ लेते हैं that we will always be loyal, कि हम लोग हमेशा लॉयल रहेंगे, यानी वफादार रहेंगे टुवर्ड्स his people, है ना, कि वो, वो हमेशा अपने लोगों के प्रति वफादार रहेंगे। He will protect India's rich culture and its constitution. वो भारत के समृद्ध संस्कृति और इसके संविधान की रक्षा करेंगे, हिफाजत करेंगे। ही टेक्स ओथ, वो शपथ लेते हैं that he'll walk without any distinction, कि वो बिना किसी भेदभाव के काम करेंगे। ना वो भेदभाव कास्ट जाति का होगा, न रंग का होगा, ना ही पंथ का होगा, ना ही धर्म का होगा, ना ही भाषा का होगा। वो इनमें से किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं करेंगे। हमारा अगला सवाल है, give a character sketch of Nanu Kaka. Nanu Kaka के जीवन से परिचय कराए भाई, उनका चरित्र चित्रण करें। स्टार्ट करते हैं। देखो नानू काका के बारे में है। नानू काका is clever, चालाक हैं, विटी बोले तो अकलमंद आदमी है, हसोड़ किस्म के हैं, फ्लैटरर, चापलूस हैं, एंड अ डिवोटेड पर्सन, और किसी काम के प्रति बहुत समर्पित आदमी है। Is a man of dedication, समर्पण वाले व्यक्ति हैं वो, एंड विट, और साथ ही उनकी अकल भी लाजवाब है। आ, कहते हैं ना वो सेंस ऑफ ह्यूमर भी, ह्यूमर भी उनका बड़ा लाजवाब है।
His presence of mind is awesome, और प्रेजेंस ऑफ माइंड उनका लाजवाब है, जबरदस्त है। He does not think that telling a lie is bad in order to achieve goal. In order to ये एक जो है आपका फ्रेज हो गया, इसका मतलब होता है के लिए। कहने का मतलब है कि उनको लगता है कि झूठ बोलना अपने मकसद को हासिल करने के लिए, के लिए in order to achieve the goal, goal मतलब लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए झूठ बोलना भी बुरा नहीं है। Is an intelligent guy, वो एक, अ, तेज आदमी है, वेरी कॉन्फिडेंट, बहुत आत्मविश्वासी हैं, एंड नेवर वरीड, और फिक्र कभी नहीं करते। Handling any critical situation is just a child's play for him. यहाँ पर दूसरा इडियम्स है, चा-, यहाँ पे एक इडियम्स है ये चाइल्ड्स प्ले, बच्चे वाला काम, मतलब <clears throat> किसी भी क्रिटिकल सिचुएशन को डील करना, जटिल परिस्थिति को डील करना उनके लिए बस बच्चे के खेल जैसा है। डिसीव, डिसीव मतलब धोखा देना, वो लोगों को बड़ी आसानी से झांसा देते हैं, but he is a dedicated person, लेकिन वो एक डेडिकेटेड पर्सन भी हैं। इफ ही फिक्सेस एनीथिंग, अगर वो किसी चीज को तय करते हैं, he give all his effort to accomplish it. Accomplish बोलते हैं पूरा करना को, वो उसको पूरा करने के लिए अपना पूरा एफर्ट लगा देते हैं, पूरी जान लगा देते हैं। समटाइम्स नानू काका इज फ्लैटरर, कभी-कभी वो चापलूस भी दिखते हैं एंड फनी भी। Finally he makes a typical and fresh touch on his readers mind, और अपने पाठकों के मस्तिष्क पर वो एक टिपिकल और फ्रेश असर छोड़ते हैं। What was Martin Luther's dream? Reference की बात करें तो ये आपके चौथे चैप्टर से लिया गया है। मार्टिन लूथर किंग जूनियर, जूनियर ने जो स्पीच डिलीवर किया, I have a dream. Martin Luther dreams that, Martin Luther का सपना है कि one day this nation will rise up, कि एक दिन ये राष्ट्र ऊपर उठेगा, यानी America, and live out the true meaning of its creed, और ये अपने असल मतलब को जानेगा, पहचानेगा। One day the desert state of Mississippi, एक दिन मिसिसिपी का जो रेगिस्तानी इलाका है, will transform into an oasis of freedom, वो बदलेगा। अ, ओसिस कहते हैं हम किसको? ओसिस कहते हैं हम मरुदान को। मरुदान में किसके? आजादी और इंसाफ के। मतलब आज जो रेगिस्तान है कल वहाँ नखलिस्तान होगा, मरुदान होगा। किस चीज का? आजादी और इंसाफ का। One day his children would be identified, एक दिन उनके बच्चों को पहचाना जाएगा, not because the colour of their skin, उनके चमड़ी के रंग की वजह से नहीं, but by the content of their character, बल्कि उनके चरित्र की वजह से। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, how did the invention of fire prove to be a milestone in human progress? ये पाँचवें चैप्टर का है कि किस तरह से जो आग का आविष्कार है वो मानव जाति की तरक्की में एक मील का पत्थर साबित हुआ। मील का पत्थर बोलते हैं किसी सिग्निफिकेंट इवेंट को।
Before the invention of fire, आग के आविष्कार से पहले, द एंशिएंट मैन, जो प्राचीन लोग थे, पुराने लोग, had to live horrifying with wild beast in the jungle. उनको जंगलों में जंगली जानवरों से भयभीत यानी डर कर रहना पड़ता था। दे वर सो अनसिविलाइज्ड, वो इतने असभ्य थे, that they used to consume the raw flesh, कि वो कच्चा मांस खाया करते थे। They had to sustain even in shivering cold, उन्हें मतलब, अ, क्या बोलते हैं, कड़कड़ाती ठंड में भी, कांप कपकपाती ठंड में भी उन्हें, अ, अपनी जिंदगी गुजारनी पड़ती थी। But the invention of fire, लेकिन आग के आविष्कार ने prove to be a milestone for him, उनके लिए वो आविष्कार एक सिग्निफिकेंट, एक अहम, अ, आविष्कार साबित हुआ। It completely change their life, इसने उनकी जिंदगी को पूरी तरह से बदल दिया। आगे ये दो स-, दो मार्क्स के क्वेश्चंस होते हैं जो किताबों के प्रोज पोएट्री के क्वेश्चंस होते हैं। आप अगर पाँच मार्क्स के क्वेश्चंस की बात करेंगे, लॉन्ग क्वेश्चन, तो वो सिर्फ स्टोरी ऑफ English का होता है। Why did narrator always obeyed Nanu Kaka? ये तीसरे चैप्टर का है, ए पिंच ऑफ स्नफ से है कि नैरेटर ने हमेशा नानू काका की बात क्यों मानी। इट्स एब्सोल्युटली ट्रू, ये वाकई बिल्कुल सही है, that the under secretary always obeyed Nanu Kaka, कि अंडर सेक्रेटरी ने हमेशा नानू काका की बात मानी। And at the same time, लेकिन साथ ही, he never wish to do so, ऐसा वो कभी करना नहीं चाहते थे। It was a big compulsion, ये उनकी बड़ी मजबूरी थी, उनकी बड़ी मजबूरी थी। For the under secretary, under secretary के लिए, उप सचिव के लिए, सिंस, क्योंकि Nanu Kaka was his maternal uncle, Nanu Kaka उनके मामा थे। Also Nanu Kaka was very affectionate to under secretary's mother, और साथ ही ये भी कि नानू काका अंडर सेक्रेटरी की माँ के बड़े दुलारे थे, इसलिए भांजा की मजबूरी थी मामा को टाइम देना आगे और उनकी बात मानना। व्हाट, और वैसे भी नानू काका की बातों में वो रोब और जादू था कि भाई, अ, स्वतः ऑटोमेटिकली वो काम ऐसा लगता था कोई, ए, इंट्यूटिव पावर है जो उससे वो काम करा ले रहा है। What is the pledge taken by the Negroes? कौन सी शपथ है, जब व्हाट है क्वेश्चन मार्क होगा, कौन सी शपथ है जो निग्रोज ने, निग्रोज ने लिया है? द निग्रोज, द निग्रोज नहीं यार, <laughs> actually the Negroes, the Negroes, please नहीं, pledges that, pledges that they would go ahead, they would never, they would never come back. Negro ने शपथ लिया है कि वो हमेशा आगे बढ़ेंगे, वो कभी वापस नहीं लौटेंगे। They would keep their non-violent struggle continue until they get a place in the hotel and the motel as equal as white people.
उन्होंने शपथ लिया है कि वो अपने इस संघर्ष को तब तक जारी रखेंगे जब तक कि, अ, इस, इस अहिंसक संघर्ष को तब तक जा-, जारी रखेंगे जब तक कि उनको होटल में और मोटेल में गोरों की तरह जगह नहीं मिल जाए, यानी उनके साथ कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं हो। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने। How do we treat people outside our herd? हम लोग हर्ड के बाहर लोगों से कैसे ट्रीट करते हैं? तो <clears throat> विद इन द हर्ड यानी झुंड के अंदर, we are friendly towards each other, हम लोग एक दूसरे के प्रति बड़े फ्रेंडली होते हैं। But as far as it is concern living outside our herd, लेकिन जब झुंड के बाहर रहने की बात आती है, we are as ferocious as animals, मतलब हम अपने ग्रुप ऑफ पीपल के बीच तो बड़े सिविलाइज्ड रहते हैं, लेकिन जब हम उन ग्रुप ऑफ पीपल से बाहर जाते हैं तो हम जानवरों की तरह ही वहशी हो जाते हैं। In context of behaving people outside the herd, we are not less like animals. हम जानवरों से उस मामले में कम नहीं होते। ये आपके चैप्टर नंबर 5 से है, ideas that have helped mankind से। अगला है why does Lomov think his is a critical age. Lomov को ऐसा क्यों लगता है कि उसकी जो उम्र है वो बड़ी क्रिटिकल है अब, है ना। लोमोव इज कंसर्न्ड, लोमोव इसलिए चिंतित है अबाउट हिज मैरिज, अपनी शादी को लेकर, बिकॉज क्योंकि ही इज ऑलरेडी 35, क्योंकि वो पहले ही 35 साल का हो गया है। So he thinks he ought to lead a quiet and regular life, इसलिए उसको लगता है कि उसको अब एक जो है नियमित जिंदगी गुजारनी है, एक सुकून भरी जिंदगी गुजारनी है। He wants to be settled, वो अब सेटल होना चाहता है। Moreover he is not perfectly fit and healthy, और साथ ही वो परफेक्टली फिट और स्वस्थ भी नहीं है। ही सफर्स फ्रॉम एंजाइटी, वो एंजाइटी से पीड़ित है। पैल्पिटेशंस, उसकी दिल की धड़कन बढ़ी रहती है, एंड स्ट्रेंज फियर, और उसको एक अजीब सा डर बना रहता है, लगा रहता है, क्योंकि वो हाइपोकॉन्ड्रिक है। ये मैरिज प्रपोजल वाले चैप्टर से है। और ये लास्ट क्वेश्चन प्रोज का, what does our civilization depend upon, ये फिर से इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर से। Our Indian civilization depends upon, हमारी जो भारतीय सभ्यता है वो डिपेंड करती है सेल्फ रेस्ट्रिक्शन यानी स्वयं निषेध पर, स्वयं नियंत्रण पर। द मेन ट्रेट, ट्रेट कहते हैं हम गुण को, क्वालिटी को, और जो मेन मुख्य खूबी है, गुण है आर सिविलाइजेशन, हमारी सभ्यता का, it is to curtail, curtail मतलब होता है कम करना, आर वांट्स, कि हम अपनी ख्वाहिशों को कम करें। Also the strict regulation of these wants is necessary, और साथ ही ये जो ख्वाहिशें हैं, these wants, इनका सख्ती से रेगुलेशन करते रहें, उसको लगातार हम देखते रहें, उसको मॉनिटर करते रहें, ये भी बहुत ज़रूरी है। और वो कोर्स जो सिर्फ 90 मिनट का कोर्स है, जहां आपको 80 प्लस की गारंटी मिलती है, जिसको पढ़ने के लिए सिर्फ एक रात भी काफ़ी है, यानी आपने एक रात पहले भी ज्वाइन किया इस कोर्स के बारे में तो बहुत काफ़ी है। आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो जाएं ज्वाइन करें एक ऐसा कोर्स जिसमें आपको सिर्फ 3 वीडियो दी जाएगी, 30-30 मिनट की वीडियो होगी लगभग, अ, एक ऑब्जेक्टिव की और 2 सब्जेक्टिव की, और आपके उस चैप्टर की, उस सब्जेक्ट की तैयारी हो जाएगी, चाहे वो English हो, Hindi हो या Urdu हो। English के साथ Hindi Urdu फ्री है। इसमें आपको चलो आंख बंद करके सुनते हैं मिलेगा, इसमें एक्सप्लेनेशन का, एस्से का, समरी का, एप्लीकेशन का ट्रिक मिलेगा, कौन सा क्वेश्चन बनाना है छोड़ना है, ये ट्रिक मिलेगा। अगर आप इस कोर्स को खुद से ज्वाइन कर लेते हैं तो बड़ी अच्छी बात है, आप डाउनलोड करके प्ले स्टोर से Okay English Academy के ऐप पे, और अगर नहीं तो आप अगर आपको अगर कोई प्रॉब्लम है ज्वाइन करने में तो आप इन नंबर पे क्वेरी करके भी ज्वाइन कर सकते हैं। अब हम पोएट्री की तरफ बढ़ते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन पोएट्री का है, How does the poet compare himself to the sun, यानी जो पोएट है वो सूरज से अपनी तुलना किस प्रकार से करते हैं। ये sweetest love I do not go से है, जिसको जॉन डन ने लिखा है। The poet says that even if the sun does not have sense, कि सूरज के पास अगर सेंस नहीं भी है, he, he desire and a beloved, he becomes back. How does the poet compare himself that even if the sun does not have sense, he desires and a beloved, he comes back again, then why can't I, whereas I have everything? यहां पर होगा that even if the sun does not have sense and desire, sense and desire and a beloved, he comes back again. ठीक है, सॉरी सॉरी, सही है सही है सही है। The poet says, poet कहता है कि even if, मतलब कहने का ये है even if, even if the sun does not have, मतलब कि सूरज के पास नहीं भी है, क्या सब नहीं है भाई? अब देखो, उसके पास सेंस भी नहीं है, डिजायर भी नहीं है, ही नहीं होगा यहां पे, डिजायर भी नहीं है, और बिलव्ड यानी प्रेमिका भी नहीं है, उसके बावजूद ही कम्स बैक, वो वापिस आ जाता है अगेन, फिर से। Then why can't I, तो मैं क्यों नहीं वापस आ सकता हूं? वेयर एज, जबकि, यानी आई, आई मतलब the poet, poet के पास हैव एवरीथिंग, सब कुछ है, यानी सेंस भी है, डिजायर भी है और महबूबा भी है।
अब देखो आराम से क्लियर होगा। The poet says that even if the sun does not have sense desire and a beloved, he comes back again. Then why can't I where I have everything? सूरज के पास जब ये सब चीजें नहीं हैं फिर भी वो वापस लौट आ रहा है, मेरे पास सब कुछ है फिर मैं क्यों नहीं वापस लौटूँगा? यकीन रखो I will come back. अगला, What does the poet mean by nature without check with original energy? ये आपके सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ से है जिसको वॉल्ट विटमैन ने लिखा है। सवाल है nature without check with original energy का क्या मतलब है? ये लाइन आपने उसमें देखा होगा। तो यहाँ पर पोएट का मतलब है कि जिस प्रकार से ये जो प्रकृति गतिशील है, गतिमान है, अपनी चाल चल रही है और कभी नहीं रुकती, विदाउट चेक मतलब बिना रुके हुए, चेक का मतलब यहाँ पे रुकना हुआ, स्टॉप हुआ, विद ओरिजिनल एनर्जी अपनी असल ऊर्जा के साथ गतिमान है, गतिशील है, वैसे ही मैं भी गतिशील रहूँगा। The poet means to say, poet के कहने का मतलब है that the nature is going with its full swing, कि जो प्रकृति है अपने पूरे स्विंग के साथ, पूरे जुनून जज्बे के साथ ये जो है, अ, प्रकृति चल रही है। And there is no one to check it, मतलब पूरी ऊर्जा के साथ ये गतिमान है और इसको रोकने वाला कोई नहीं है। इट इज ऑलवेज डायनामिक, ये हमेशा गतिशील रहता है, एंड रेगुलर और नियमित भी रहता है। ऐसा नहीं कि सिर्फ गतिशील है, नियमित भी है। And it is as it should be, और ये ऐसा ही है जिसको ऐसे होना, जिस जैसा इसको होना चाहिए, और पोएट भी ऐसा ही गतिशील होना चाहता है। अगला है, uh, where does the lady lie, lady कहाँ लेटी है। How does she look to the poet, और वो पोएट को कैसे, uh, देखती है, है ना। Uh, how does she look to the poet, और वो पोएट को कैसी दिखती है। The lady lies in a grave, ये आपका वैसे रेफरेंस बता दूँ एन एपिटैफ से है, आप लोग भी समझ गए होंगे। The lady lies in a grave, ये जो लेडी है कहाँ लेटी है? कब्र में लेटी है, जिंदा नहीं है वो। इन द ग्रेव यार्ड, कहाँ? कब्रिस्तान में। इन द, जो क्रिश्चियन लोग हैं वो दफनाते हैं अपने मुर्दों को। In the words of poet, poet के शब्दों में, she was the most beautiful lady, वो सबसे सुंदर महिला थी, ever born in the west country, पश्चिम के देश में अब तक की पैदा हुई सबसे महिला में सबसे सुंदर थी वो। जो उतनी भी महिलाएँ हैं उनमें सबसे सुंदर थी वो। ऐसा किसका कहना है? ऐसा पोएट का कहना है। यानी पोएट उनको इस रूप में देखते हैं कि वो अब तक की पैदा हुई पश्चिम की सारी महिलाओं में सबसे सुंदर महिला थी। How can some corner of a foreign field be forever England?
मतलब किसी विदेशी धरती का जो मतलब कोई प्लेस है, कॉर्नर है, वो कैसे जो है हमेशा के लिए इंग्लैंड का हो सकता है। The speaker says that when he dies in the battlefield in a foreign land, a speaker speaker का कहना है कि जब वो मर जाएंगे बैटलफील्ड यानी जंग के मैदान में, इन अ फॉरेन लैंड किसी विदेशी धरती पर, he'd be buried there, उनको वहां दफना दिया जाएगा। And that certain piece of land, और वो जमीन का जो निश्चित टुकड़ा है, will mix with English blood and bones, जब मैं मरूंगा तो वो उसमें अंग्रेजी अंग्रेजी खून शामिल होगा, इंग्लैंड का खून, इंग्लैंड की हड्डियां शामिल होंगी। तो वो तो हमेशा के लिए इस तरह से, इस तरह से in this way that foreign field will be forever England, वो हमेशा से, से इंग्लैंड का हो जाएगा क्योंकि उस मिट्टी में इंग्लैंड का खून होगा। और वैसे भी शहीदों का खून कभी बेकार नहीं जाता। आगे बढ़ते हैं। Why did the speaker consign his first born to the flame? Fire hymn वाले चैप्टर से है कि स्पीकर ने पहले अपने अपने जो जन्म, उनका जन्मा पहला बच्चा था, उसको आग के हवाले क्यों किया उन्होंने। The poet is a Zoroastrian, poet एक पारसी हैं बाय रिलीजन, धर्म से। Zoroastrian dispose their dead body at Tower of Silence, जो पारसी लोग हैं अपनी डेड बॉडी को टावर ऑफ साइलेंस में डिस्पोज करते हैं। Since the Tower of Silence was very far, चूंकि टावर ऑफ साइलेंस बहुत दूर था, so the poet could not dispose his first born there, इसलिए पोएट अपने फर्स्ट बॉर्न को वहां डिस्पोज नहीं कर पाए, कर सके। दैट्स वाई, इसलिए इट वॉज हिज कंपल्शन, ये उनकी मजबूरी थी, to consign his first born to the flame, कि वो अपने पहले बच्चे को आग के हवाले कर दें। अगला क्वेश्चन है, what has formed the speaker's blood, किस चीज ने स्पीकर के ब्लड को फॉर्म किया है, किन चीजों से मिलकर स्पीकर का ब्लड बना है। The speaker's blood is made up of American soil and air, जो स्पीकर का ब्लड है वो अमेरिकी मिट्टी और हवा से बना है। He is solely American in his vision, वो पूरी तरह से अमेरिकन है। अब उनके अगर विजन की बात करें तो by these words he want to show, he wants to show his affection for his country. इन्हीं शब्दों से वो अपने प्रेम को अपने देश के प्रति और अपने अधिकार को भी यहाँ पर दर्शा रहे हैं। ये आपके सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ वाले चैप्टर से है, वाली पोएम से है। और ये है माई ग्रैंड मदर्स हाउस से। Who provide love and affection on the poetess, मतलब पोएटेस को, कवित्री को कौन है जो प्यार करता है।
Grandmother of the poetess, poetess की जो दादी माँ है, शॉर्ड उन्होंने लुटाया अपना प्यार, अपना अफेक्शन उन पर। She used to live with her in her ancestral house, वो उनके साथ अपने पैतृक घर में, एंसेस्ट्रल हाउस जो बाप दादा का घर होता है, उसमें रहा करती थी। यूज टू उस, आ, मतलब, आ, पास्ट में जो हैबिट होती है उसके लिए यूज करते हैं, जो रेगुलर जो एक्शन हो रहा होता है। How does the poet feel in dying for the country? Poet को अपने देश के लिए जान देने में कैसा फील होता है? छठी पोएम से है ये, द सोल्जर, जिसको रूपर्ट ब्रूक ने लिखा है। Poet feels proud to die for country. Poet को देश के लिए मरना प्राउड फील होने वाली बात है, उनके लिए बड़े फख्र की बात है। He counted many gratitude of his country on him. उन्होंने गिनाया, काउंटेड मतलब गिनाया, मेनी ग्रैटिट्यूड बहुत सारा एहसान गिनाया अपने देश का खुद पर। ऑल्सो ही ड्रीम्स, साथ ही वो ये भी सपना रखते हैं, an English heaven after dying, कि वो मरने के बाद अंग्रेजी नुमा जन्नत में पहुंचेंगे। वो जन्नत जो जो बिल्कुल इंग्लैंड वाली फीलिंग जहां आएगी हमको। What makes a man's power feeble, ये आपका फर्स्ट चैप्टर से है कि वो कौन सी चीज है जो इंसान के ताकत को कमजोर बनाती है। मैन जो बड़ा पावरफुल है वो कहां पर कमजोर हो जाता है? तो a man has a weakness, आदमी की कमजोरी है, दैट ही नील्स डाउन, कि वो घुटने टेक देता है, बिफोर his bad luck, अपनी बुरी किस्मत के सामने। He loses ability to face it, वो इसका सामना करने की क्षमता खो देता है। Even he does not take a profit of his good fortune, यहां तक कि वो अपनी अच्छी किस्मत का फायदा भी नहीं उठा पाता जब किस्मत उसका साथ दे रही होती है उस वक्त भी। In what way will the travellers be blessed, ये आपकी, आपकी third poem now the leaves are falling fast से है कि किस तरह से जो मुसाफिर हैं, जो यात्री हैं, उन पर उपकार होता है। तो when the travellers are thirsty, जब ट्रैवलर्स प्यासे होते हैं, दे क्वेंच, क्वेंच का मतलब होता है बुझाना, वो अपनी प्यास को बुझाते हैं from the waterfalls of the cool and white mountain, उस सफेद और शीतल पर्वत से, पहाड़ से। In this way they are blessed, इस तरह से उन पर उपकार होता है, अपनी प्यास वो वहां से बुझाते हैं। प्रोज और पोएट्री दोनों का सेक्शन कंप्लीट हो गया और अब हम स्टोरी ऑफ English स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन जो बहुत इंपॉर्टेंट है, ओल्ड English पीरियड के बाद ओल्ड English पर नोट, ये अक्सर पूछा जाता है एग्जाम में और इस बार के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको शॉर्ट नोट लिखना है ओल्ड English पर। The period between AD 449 to AD 1066 is called the period of Old English. मतलब कि चार से लेकर दस सौ छियासठ ईस्वी का जो पीरियड है वो ओल्ड English का पीरियड कहलाता है। It has four, it had four dialects, इसके चार डायलेक्ट थे, केंटिश, नॉर्थम्ब्रियन, अमेरिकन और West Saxon. It was not easy to understand, इसको समझना आसान नहीं था। The writing system use the runic alphabet, और जो राइटिंग सिस्टम था उसमें रूनिक अल्फाबेट का यूज होता था। There were two major influence on old English. Old English पर दो बड़े प्रभाव थे, लैटिन और स्कैंडिनेवियन। These influences, और ये जो प्रभाव हैं, brought many vocabularies in English. इन्होंने बहुत सारे वोकैबुलरी, इससे बहुत सारी वोकैबुलरीज English में आई, लैटिन प्रभाव से और स्कैंडिनेवियन प्रभाव से। But this period was not good for, for literature, लेकिन ये पीरियड साहित्य के लिए उतना अच्छा नहीं था। अगर हम, अ, हस्तलेख की, हस्तलिपि की बात करें तो, तो ये जो, अ, मैनस्क्रिप्ट होता है, अ, ये the Beowulf for the juniors जो है, ये इस समय के ओल्ड English के मैनस्क्रिप्ट रहे हैं। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, मिडिल English पर नोट लिखिए भाई। Old English, middle English, modern English, इस पर नोट बहुत इंपॉर्टेंट है, पाँच नंबर का क्वेश्चन होता है। The period between AD four, AD eleven fifty to two, two होगा यहाँ पे, AD, uh, AD fifteen hundred is called the period of Middle English. सबसे पहले हम इसके पीरियड की बात करेंगे तो ग्यारह सौ पचास से पंद्रह सौ ईस्वी का पीरियड मिडिल English पीरियड कहलाता है। इसमें लंबा आंसर इसलिए आपको मिल रहा है कि स्टोरी ऑफ English में आपको स्टोरी ऑफ English से शॉर्ट क्वेश्चन तो रहता ही है दो तीन, लेकिन साथ ही जो लॉन्ग क्वेश्चन है वो रेनबो से नहीं पूछा जाता, वो स्टोरी ऑफ English से ही पूछा जाता है। It had five dialects. Old English में चार डायलेक्ट थे, मिडिल English में पाँच थे। कौन कौन से? नाम भी बदल गए, सिर्फ केंटिश कॉमन होगा, बाकी सारा नाम बदल जाएगा। Northern, southern, East Midland, West Midland and Kentish. वहाँ क्या था? नॉर्थम्ब्रियन, अमेरिकन, केंटिश और वेस्ट सैक्सन। ठीक है, यहाँ क्या है देखो, यहाँ पर northern, southern, East Midland, West Midland और Kentish. It was easy to understand. Middle English थोड़ा आसान, समझने में आसान था। The writing system was legible, और लिखे राइटिंग सिस्टम जो था वो भी थोड़ा समझ आता था। There were two major influences on Middle English. Old English की तरह ही मिडिल English पर भी दो प्रभाव पड़े। प्रभाव इन्फ्लुएंसेस का मतलब है कि उन भाषाओं से English में बहुत सारे शब्द आए। कौन कौन सा भाई? तो फ्रेंच और लैटिन। ओल्ड में था लैटिन और स्कैंडिनेवियन, और मिडिल में है लैटिन और French. These influences brought rich vocabularies in English, और इन प्रभावों से अंग्रेजी भाषा में बहुत सारी शब्दावली आई। This period, this period was a golden period for English literature, और ये पीरियड अंग्रेजी साहित्य के लिए बहुत सुनहरा था। This period was, uh, अगला है Chaucer, Chaucer, Gower and Langland are some notable writers of this period. Chaucer, Gower और लैंगलैंड इस पीरियड के कुछ नोटेबल राइटर्स हैं। अगला, write a short note on modern English. Modern English पर आप एक शॉर्ट नोट लिखें। The period of middle English is from 1500 till now. Middle नहीं यार, यहाँ पर मॉडर्न होगा। मॉडर्न English का जो पीरियड है 1500 ईस्वी से लेकर अब तक का पीरियड है। It started just after the great vowel shift, और ये ग्रेट वॉवेल शिफ्ट के बाद शुरू हुआ। It had no dialects, इसका कोई डायलेक्ट नहीं था। इट इज अ थिंग, कोई डायलेक्ट नहीं है। कोई डायलेक्ट है? पूरी दुनिया की अंग्रेजी एक ही जैसी है। Uh, it, it, it is a single uniform language, ये एक सिंगल यूनिफॉर्म लैंग्वेज है, इसकी अलग-अलग बोलियाँ नहीं हैं। The introduction of printing technology proved to be a milestone in him, in, in, in the progress of modern English. Printing technology के आविष्कार ने, अ, मॉडर्न English को आगे बढ़ने में बहुत मदद की। It is also known as New English. Modern English को हम न्यू English के नाम से भी जानते हैं। It is spoken by approx 1 billion people across the globe today. आज दुनिया में एक अरब से भी ज्यादा लोग इस भाषा को बोलते हैं। It is the widely spoken language today. ये बहुत बड़े स्तर पे बोले जाने वाली भाषा है आज। It has standard form of grammar today. इसका ग्रा-, इसके व्याकरण का अपना स्टैंडर्ड फॉर्म है एंड फैमिलियर स्पेलिंग, और इसकी परिचित जो है स्पेलिंग है। The notable writers of this period are, और इस पीरियड के जो नोटेबल राइटर्स हैं, अ, मतलब, अ, मुख्य जो लेखक हैं इस पीरियड के, उनमें William Shakespeare, Ben Jonson, George Bernard Shaw, Charles Dickens और एडमंड स्पेंसर हैं। अगला है English एक वर्ल्ड लैंग्वेज कैसे है, एक वैश्विक भाषा कैसे है। तो the language which is written, spoken and understood on a large area of the world map is said to be a world, global और international language and undoubtedly its credit goes to English. जो डेफिनेशन बेटा बताया हूँ मैं, इससे अच्छी, अच्छा डेफिनेशन पूरे बिहार में तुमको नहीं मिलेगा। और एक चीज और, ये, अ, मैं खुद भी अच्छी तरह से जानता हूँ, भली भांति जानता हूँ कि बिहार के बच्चों का लेवल क्या है। जैसे बच्चे होते हैं टीचर्स भी अपने लिए वैसे ही चुनते हैं। और ये बात मुझे बहुत अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि यहाँ मैक्सिमम बच्चों का अंग्रेजी का लेवल अच्छा नहीं है और Okay English Academy बिहार का सबसे अंडररेटेड यूट्यूब चैनल है क्वालिटी के बावजूद भी। बच्चे यहाँ तक नहीं पहुँच पाते हैं। रीजन उनका लेवल है, उनको लगता है कि उन्हीं के जैसा जो पढ़ा रहा है उनको वो अच्छा टीचर है।
सुन के भी, समझ के भी ये बात, मतलब आगे मैं क्या बताऊं, मतलब देख के भी ये समझ में नहीं आता उन बच्चों को कि भाई मेरे लिए क्या बेटर हो सकता है। अंग्रेजी को भी हिंदी के अंदाज में पढ़ने पढ़ाने वाले टीचर्स हैं और पढ़ते हैं, और उनको लगता है नहीं दिया। और यूट्यूब पे कमेंट्स रहते हैं, sir you are the best teacher in the world. बेटा तुमने वर्ल्ड देखा कहाँ है अभी, तुमने तो बिहार को ही ढंग से नहीं देखा। पढ़ो। और एग्जाम मंथन से अगर नहीं जुड़े हो तो अभी जाके जुड़ लो। अगर इस चैनल के बारे में बहुत बाद में पता चला है तो भी अफसोस करने की जरूरत नहीं है। आप दो काम कर सकते हो, एक तो जाके एग्जाम मंथन से जुड़ जाओ, और दूसरा दूसरा 2024 के जो बच्चे हैं एग्जाम देने वाले उनको इन्फॉर्म कर दो कि there is a there is an application जिसका नाम Okay English Academy है। इसका यूट्यूब चैनल भी है, हमारा ऐप भी है, पहुंचो वहां तक और पढ़ो वहां। पूरे साल की फीस सिर्फ चार सौ निन्यानवे है, साथ में हिंदी, उर्दू, मैथिली, संस्कृत फ्री है। जो भी आपका लैंग्वेज का पेपर है वो फ्री है इंग्लिश के साथ। अगला है अप्रॉक्स और वर्ल्ड लैंग्वेज क्यों है भाई, ये तो बता दिया हमने। आगे देखो, approx all the countries of the world, लगभग दुनिया के सभी देश have adopted it either as mother, second और अ फॉरेन लैंग्वेज। या तो उन्होंने मातृभाषा के रूप में या सेकंड लैंग्वेज के रूप में या फिर उन्होंने विदेशी भाषा के रूप में इसको अपना रखा है। It has been the language of science and technology, ये साइंस और तकनीक की भाषा है। ट्रेड एंड मार्केटिंग, ये व्यापार और व्यवसाय की भाषा है। बुक्स एंड एकेडमिक्स, और ये बुक्स एंड एकेडमिक्स की भाषा है। ये खेल और कम्युनिकेशन संचार की भाषा है। ये कंप्यूटर और इंटरनेट की भाषा है। आज इन सारी जगहों पे इंग्लिश का यूज होता है। It also works as a link language, ये लिंक लैंग्वेज का भी काम करता है all over the world today, आज पूरी दुनिया में। So we can say that, इसलिए हम कह सकते हैं English is a world global या इंटरनेशनल लैंग्वेज, कि ये वर्ल्ड ग्लोबल या इंटरनेशनल लैंग्वेज है। तीनों वर्ड सेम है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है name any five Indian English novelist, writers, poets, authors. अगर आपको इंडियन इंग्लिश नॉवेलिस्ट का नाम पूछे तो भी यही जवाब दोगे, अगर इंडियन इंग्लिश राइटर का नाम पूछे तो भी यही जवाब दोगे, पोएट्स का नाम पूछे तो भी यही जवाब दोगे, और जो राइटर होता है वही राइटर होता है वही ऑथर होता है, तो भी यही जवाब दोगे। सवाल कोई भी होगा, जवाब अपना एक ही होगा, यानी ट्रिक। मैं दो मैं इन पांच ऐसे बंदे को उठाकर लाया हूं जिन्होंने प्रोज में भी लिखा, जिन्होंने नॉवेल भी लिखा और जिन्होंने पोएम्स भी लिखे। तो दो जवाब याद करना नहीं पड़ेगा। पहला बंदा कौन है, आप चाहो इसमें रविन्द्रनाथ टैगोर को भी जोड़ सकते हो, विक्रम सेठ, ताबिश खैर, अमृता प्रीतम, सीपी सुरेंद्रन, श्री कुमार वर्मा। ये वो बंदे हैं जिन्होंने आ, वो क्या बोलते हैं, नॉवेल भी लिखा है और पोएट्री भी की है। नेम फोर कंट्रीज, चार ऐसे देशों का नाम बताएं जहां अंग्रेजी को फर्स्ट लैंग्वेज के रूप में बोला जाता है। तो वो हैं England, Australia, New Zealand, South Africa और आयरलैंड। ये वो कंट्रीज हैं जहां अंग्रेजी फर्स्ट लैंग्वेज यानी मातृभाषा है। और इसका ट्रिक है कि भाई क्रिकेट खेलने वाली गोरे देशों की जितनी भी टीमें हैं, चाहे कनाडा हो, आयरलैंड हो, इंग्लैंड हो, न्यूजीलैंड हो, ऑस्ट्रेलिया हो, ये सारे कंट्रीज जो हैं इंग्लिश को फर्स्ट लैंग्वेज के रूप में बोलते हैं। अगला सवाल है how can we improve our English, हम अपनी अंग्रेजी को कैसे सुधार सकते हैं? तो being a non native speaker, एक नॉन नेटिव स्पीकर होने के नाते, चूंकि हम लोग नेटिव इंग्लिश स्पीकर तो है नहीं, it's a bit difficult, it's bit difficult for us, ये हमारे लिए थोड़ा मुश्किल है टू कमांड ऑन इंग्लिश, अंग्रेजी पर कमांड करना। But we can improve our English in many ways, लेकिन हम अंग्रेजी को कई तरीकों से सुधार सकते हैं। If we follow some techniques, अगर हम कुछ तकनीक को फॉलो करें। Listening, reading, writing and speaking, ये चार स्किल होता है किसी भी लैंग्वेज में। Listening, speaking, reading and writing and speaking are four basic language skills. ये किसी भी भाषा के चार बेसिक लैंग्वेज स्किल्स हो, स्किल्स होते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, सबसे पहले we should work on these basic skills and listening skills as well. हमें इन बेसिक स्किल्स पर काम करना चाहिए और लिसनिंग स्किल पे भी ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Effective listening ensures understanding and it helps to improve accuracy while speaking. आप लिसनिंग पे जितना ज़्यादा काम करेंगे, जितना ज़्यादा आप अंग्रेजी को सुनेंगे, ये आपकी प्रोनाउंसिएशन एक्सेंट को उतना अच्छा करेगा। Surroundings also helps a lot, और आसपास का माहौल भी बहुत फायदा देता है इंग्लिश को इम्प्रूव करने में। So we should try to build a healthy environment for English. हमें अंग्रेजी का एक हेल्दी एनवायरनमेंट डेवलप करना चाहिए। We can take the help of some apps also. हम कुछ ऐप की मदद भी ले सकते हैं, जिनमें सबसे प्रमुख ऐप लिंगो है हिंदी स्पीकिंग स्टेट्स के बच्चों के लिए, चाहे वो बिहार, यूपी, एमपी, राजस्थान, उड़ीसा, झारखंड, उत्तराखंड के स्टूडेंट्स अगर हैं तो उनके लिए ये बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है Lingo app. Specially Hindi speakers के लिए एक ऐसा कोर्स तैयार किया गया है वहां पे, डायमंड स्पीकिंग कोर्स, जिसमें किसी पार्टनर की जरूरत नहीं, किसी टीचर की जरूरत नहीं। सिर्फ उस कोर्स को कर लेने के बाद आप अंग्रेजी बोल भी सकते हैं, आपका ग्रामर भी स्ट्रांग हो जाएगा, अच्छा ट्रांसलेट भी आप करने लगेंगे, आप किसी भी स्टेज पे खड़े होकर 10 मिनट बोल भी सकते हैं, आप किसी से अंग्रेजी में सवाल पूछ भी सकते हैं, आपकी वोकैबुलरी अच्छी हो जाएगी, आपकी प्रोनाउंसिएशन अच्छी हो जाएगी, आपका, आपकी इंग्लिश अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो जाएगी, आप स्टोरी बोल सकते हैं। ये सारी चीजें उस कोर्स में हैं। नाम है डायमंड स्पीकिंग कोर्स। और एग्जाम मंथन का कोर्स लेने वाले हर एक स्टूडेंट को वो कोर्स चार महीने का सिर्फ एक सौ निन्यानवे रुपए में मिलेगा। और जो एग्जाम मंथन ज्वाइन नहीं करेंगे उनके लिए वो कोर्स 499 या 599 का होगा। ज्वाइन कर लेने पे सिर्फ वो 199 में मिलेगा और आपका ये जो ऑफर है एग्जाम मंथन वालों के लिए वैलिड रहेगा आपके इंग्लिश के पेपर देने के दिन से लेकर 25 फरवरी 2023 तक। आगे बढ़ते हैं। One can command over English rapidly, कोई भी अंग्रेजी पर बहुत तेजी में कमांड कर सकता है if he remember the phrase rather than a word. Word की बजाय अगर आप फ्रेज पर कमांड करते हैं तो। Practicing a language plays an important role in learning, और लैंग्वेज पर प्रैक्टिस करना बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो we should practice it every day. तो हमें रोज कुछ वक्त निकालना चाहिए प्रैक्टिस के लिए, whether with your partner और योरसेल्फ, चाहे आप खुद से प्रैक्टिस करें या अपने पार्टनर के साथ। अगला है write a short note on Indian English novel. जब राइट होगा तो कमांड हुआ, ये फुल स्टॉप होगा। शॉर्ट नोट लिखें आप इंडियन इंग्लिश नॉवेल पर, तो the history of Indian English novel is about 150 years old. Indian English novel जो है उसका इतिहास लगभग डेढ़ सौ साल पुराना है। The first English novel Rajmohan's wife, पहला इंग्लिश नॉवेल जिसका नाम है राजमोहन्स वाइफ, उसको लिखा था बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने इन 1864, 1864 में। During colonial age, colonial age के दौरान इट विटनेस्ड, इसने विटनेस uh, किया, देखा some kind of changing tradition, कुछ बदलते हुए हालात को, समय की परंपरा को। As Indian has always been a land of myths and stories, Bharat हमेशा से किसी आ, कहानी कहानियों की भूमि रही है। यहाँ कहानियाँ खूब चली हैं, किस्से कहानी पुराने ज़माने में, इसलिए इंडियन नॉवलिस्ट जो हैं also gave space to the orally transmitted stories. उन्होंने ज़बानी तौर पे जो कहानियाँ एक दूसरे से सुनकर आगे पीढ़ी दर पीढ़ी ट्रांसफर होती गई उसको भी जगह दिया। The trio of the Indian English novelist, अगर भारतीय इंग्लिश नॉवेल के त्रिमूर्ति की बात करें तो उनमें मुल्क राज आनंद हैं, राजा राव हैं और आर के नारायण हैं। Some other great Indian novelist, और अगर दूसरे बड़े भारतीय उपन्यासकारों की बात करें अंग्रेजी के, तो उनमें मनोहर मालगांवकर, चेतन भगत, अरुंधति रॉय और विक्रम सेठ भी हैं। आगे बढ़ते हैं। What is mean by the great vowel shift? Great vowel shift से आपका क्या तात्पर्य है? तो the great vowel shift was a massive sound change affecting affecting the long vowels of English during the 15th to 18th centuries. पंद्रहवीं से अठारहवीं शताब्दी के बीच ग्रेट वॉवेल शिफ्ट ने एक बहुत बड़ा बदलाव लाया अंग्रेजी में, क्योंकि इससे जो लॉन्ग वॉवेल हैं उसमें बहुत बड़ा परिवर्तन हो गया, क्योंकि लॉन्ग वॉवेल जो नीचे से बोला जाता था उसको अपवर्ड की तरफ प्रोनाउंसिएशन में शिफ्ट कर दिया गया। Basically the long vowel shifted upward, that is a vowel that used to be pronounced in one place in the mouth would be pronounced in a different place higher up in the mouth. के वो वर्ड जिसको मुंह में थोड़ा नीचे की तरफ प्रोनाउंस किया जाता था उसका उच्चारण उसको थोड़ा सा उसका प्लेस शिफ्ट करके ऊपर से प्रोनाउंस किया जाएगा, उसको किसी और तरीके से बोला जाएगा। Who were known as university wits, university wits के नाम से किन्हें जाना जाता है? तो द इमीडिएट प्रेडिसेसर्स, जो मतलब विलियम शेक्सपियर से ठीक पहले के, the immediate predecessors of William Shakespeare, predecessor कहते हैं पहले वाले को, यानी विलियम शेक्सपियर से, और इमीडिएट कहते हैं जस्ट, जस्ट पहले वाले जो बंदे थे विलियम शेक्सपियर से, हु इंट्रोड्यूस, जिन्होंने इंट्रोड्यूस किया, जो लाए the romantic form of drama in English literature, अंग्रेजी साहित्य में रोमांस, रोमांटिक ड्रामा लेकर आए, यानी जिनके ड्रामा में रोमांस था, they were known to be, they are known to be the university wits, उनको यूनिवर्सिटी विट्स के नाम से जाना जाता है। आप ऐसे समझिए कि अंग्रेजी में <clears throat> जो ड्रामा होता था पहले, उसमें सबसे पहले धार्मिक झलक मिलती थी, रिलीजियस टोन मिलता था उसमें। उसके बाद सोशल इश्यूज भी डिस्कस किए जाने लगे उसमें, लेकिन अल्टीमेटली उसमें रोमांस भी कभी ना कभी आया। और उस जमाने में, शेक्सपियर के जमाने में, आज से पाँच छह सौ साल पहले, बल्कि उनसे भी, उनसे भी पहले, थोड़ा पहले, जो बंदे जिन्होंने ये जुर्रत की, ये हिम्मत की कि अंग्रेजी ड्रामा में रोमांस भी डा, ला, डाल दिया जाए, शामिल कर दिया जाए और उस समय का इंग्लैंड इसको कबूल भी कर ले, तो पहली हिम्मत जिन लोगों ने की वो यूनिवर्सिटी विट्स कहलाए टेक्निकल भाषा में। देवर क्रिस्टोफर मार्लो, और उन महानुभावों के अगर नाम की बात करें तो क्रिस्टोफर मार्लो थे, रॉबर्ट ग्रीन थे, जॉर्ज पील थे और थॉमस किड थे। They were the people who introduced the romantic form of drama into English. Video मैं यहीं पर एंड करता हूं, लेकिन उससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने एग्जाम मंथन को ज्वाइन नहीं किया है तो आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। एग्जाम के दिन जाकर पछताने से बढ़िया है कि अभी जाकर एग्जाम मंथन से जुड़ जाओ और 200 नंबर से बिल्कुल बेफिक्र हो जाओ। आपको 200 नंबर दिलाएगा 200 मार्क्स ये कोर्स एग्जाम मंथन सिर्फ 180 मिनट में, 90 मिनट में इंग्लिश की तैयारी, 90 मिनट में हिंदी की तैयारी, या अगर आप उर्दू वाले हैं तो 90 मिनट में इंग्लिश की और 90 मिनट में उर्दू की तैयारी। कोई और दूसरा कोर्स सब्सटीट्यूशन नहीं है इस कोर्स का। सवाल आया तो वेल एंड गुड, नहीं आया तो ऐसे ट्रिक्स हैं कि फिर भी आप 100 में 100 लिख करके आओगे, 80 नंबर जरूर आएगा।
देखो यहाँ आ, तीन वीडियो मिलेंगी, एक ऑब्जेक्टिव की, दो सब्जेक्टिव की। अभी के अभी एप्लीकेशन डाउनलोड करके जाके इस कोर्स से जुड़ो। कोई दिक्कत हो इन नंबर्स पे कॉल करो। और आपसे एक रिक्वेस्ट है कि हमने 2024 में एग्जाम देने वाले 12th के स्टूडेंट्स के लिए Toppers 12th Course 2024 लॉन्च कर दिया है। अपने जूनियर्स को आप सजेस्ट कर दें कि बेटा अगर कहीं पढ़ना है तो Okay English Academy में पढ़ना है लैंग्वेज को। चार सौ निन्या चार सौ निन्यानवे रुपए में, सिर्फ चार सौ निन्यानवे रुपए में दो सब्जेक्ट, वो भी साल भर के लिए कौन पढ़ाएगा? और अगर पढ़ाएगा भी तो वो क्वालिटी आपको डिलीवर नहीं करेगा जो आपको Okay English Academy पर मिलेगी हमारी टीम के द्वारा। और साथ ही संस्कृत और मैथिली कोई नहीं पढ़ाता, ये हम सिर्फ हम पढ़ाते हैं और वो भी उसकी भी अपनी क्वालिटी है। आ, वीडियो मैं यहीं पर एंड करता हूं, अगली वीडियो में मुलाकात होती है फिर किसी दमदार टॉपिक के साथ। All the very best for your examination. See you soon. Wish you all the very best and as well keep learning, keep rocking.